नमस्कार, मैं ऋचा सिंह और आप देख रहे हैं CNEWS Bharat. congress नेता और सदन में नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी ने अपने अमेरिकी दौरे के दौरान कई बड़े बयान दिए, कई लोगों से मुलाकात की। खासकर बीते दिन उनकी कुछ तस्वीरें सामने आई थी जिसमें उनके साथ भारत के विरोधी ilhan umar भी नजर आई, जिसको लेकर BJP ने उन्हें जमकर घेरा था। लेकिन विभिन्न मंचों पर राहुल ने जो बयान दिए उस पर BJP से ज्यादा अब बसपा प्रमुख मायावती राहुल पर हमलावर हैं। जी हां, congress नेता राहुल गांधी के आरक्षण को लेकर अमेरिका में दिए गए बयान को बसपा ने लपक लिया है। अब वो इसे चुनाव में इस्तेमाल कर अपने वोटर को लुभाने का काम करेंगी। पार्टी इसको यूपी विधानसभा उपचुनाव में भी मुद्दा बनाएगी। ऐसे में कहीं ना कहीं राहुल ने खुद अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारते हुए मायावती को बैठे बिठाए एक नया मुद्दा दे दिया है। तो चलिए आइए जानते हैं इस रिपोर्ट में कि मायावती इस मुद्दे को कैसे अपना चुनावी हथियार बनाती है। लोकसभा में नेता विपक्ष राहुल गांधी की आरक्षण पॉलिटिक्स विवादों में है। अमेरिका में राहुल के आरक्षण को लेकर दिए बयान पर BJP और बसपा सीधे हमलावर हैं। BJP का कहना है कि congress आरक्षण विरोधी है और राहुल के बयान से उसकी सच्चाई सामने आ गई है। तो वहीं बसपा प्रमुख मायावती लगातार congress की नीतियों पर सवाल उठा रही है। मायावती ने यहां तक आशंका जताई है कि अगर congress सत्ता में आई तो आरक्षण को समाप्त कर देगी। फिलहाल जाति आधारित जनगणना की मांग उठाने वाली congress इस पूरे विवाद में चौतरफा घिर गई है। आपको ये भी बता दें कि बसपा प्रमुख मायावती अचानक क्यों आरक्षण के विवाद पर एक्टिव हुई हैं। दरअसल इन सब बातों की कवायद इसलिए हो रही है क्योंकि लोकसभा चुनाव में बसपा से दलित वोट खिसकने के बाद बसपा सुप्रीमो मायावती ने संजोने में जुट गई है। आजकल वो आरक्षण के मुद्दे पर सबसे ज्यादा आक्रामक नजर आ रही हैं, लेकिन वो इस मामले में सत्तारूढ़ दल भाजपा पर नहीं बल्कि विपक्षी दल congress को ज्यादा कटघरे में खड़ा कर रही है, क्योंकि लोकसभा चुनाव में जीरो पर आउट होने के बाद बसपा का ग्राफ और तेजी से नीचे चला गया। इस बार उनका मूल वोटर उनसे कटकर विपक्ष के पाले, वो भी खासकर congress में जाता दिखाई दिया। जाहिर है बसपा का मूल वोट जाटव इस चुनाव में छिटकता नजर आया है। ये वोट बसपा में congress से आया था। दलित और मुस्लिम वोट एक जमाने में congress में था। जब से यूपी congress कमजोर हुई है तब से दलित वोट बसपा के पास और मुस्लिम वोट सपा के पास खड़ा नजर आया है। बसपा को congress से ज्यादा खतरा है। वो अपने दलित वोट को बरकरार रखना चाहती है। यही कारण है कि वो लगातार congress पर हमलावर है और आरक्षण के मुद्दे पर पार्टी को लगातार घेर रही है। बसपा को खोई जमीन वापस लेनी है। अब ऐसे में मूल वोटर वापस लाने के लिए मायावती की कोशिश कितनी कारगर साबित होगी, ये देखने वाला विषय होगा। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप देखते रहिए CNEWS Bharat. हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।